हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं notereview. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं अपना एमएसआई का GF63 model के ऊपर RAM and SSD upgrade करने वाला हूं। वैसे तो मेरे पास हार्ड डिस्क भी है, SSD भी है, तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा कि किस तरीके से आपको लैपटॉप ओपन करने हैं, क्या-क्या प्रिकॉशंस मेजर्स लेने हैं और ये मॉडल के अंदर आने वाले जो भी आपको डाउट है हर एक चीज़ सॉल्व हो जाएंगे। तो वीडियो को लाइक कर देना और पूरा अंत तक जरूर देखना। तो सबसे पहला स्टेप है दोस्तों, यहाँ पर आपके पास होना चाहिए एक टूल किट। ये मेरे पास ऑलरेडी लगभग तीन चार साल पहले से है, तो अगर आपके पास नहीं होगा तो खरीद लेना, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ यूजफुल लिंक्स दे दूंगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ram परचेस करना पड़ेगा और ये लैपटॉप दोस्तों सिक्सटी फोर जी बी ram तक को सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से परचेस करना। मेरे पास एट जी बी वाला है। और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि मेरे पास जो ram है वो है two four double zero M H वाला फ्रिक्वेंसी का आने वाला। बाकी ये जो लैपटॉप है ये आपको two six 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 M H वाला फ्रीक्वेंसी सपोर्ट करता है। तो अगर मैं यहाँ पर थोड़ा लोअर फ्रीक्वेंसी डालूंगा तो थोड़ा सा उसका जो परफॉर्मेंस है वो रिड्यूस होगा। बट चलो यार, मेरे पास ऑलरेडी है लगभग तीन चार हज़ार या पता नहीं कितना मैंने इन्वेस्ट किया था, तो उसको मैं वेस्ट नहीं करना चाहता, इस वजह से मैं उसी का यूज़ कर रहा हूँ। आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि आप लेटेस्ट वाला खरीदना। बाकी ये जो SSD है ये लगभग दो सौ पचास जी बी का है, ये लगभग पाँच सौ बीस जी बी वाला है और ये मेरा हार्ड डिस्क है। तो यार ये तीनों में से मैं यहाँ पर SSD को प्रेफरेंस देने वाला हूँ, क्योंकि यार SSD से ओवरऑल सिस्टम भी फास्ट रहता है और इसके अंदर मेरे पहले से काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर लगे हुए हैं जो कि मैंने अपने लेनोवो के आइडिया पैड से निकाला है। तो अब यहाँ पर दोस्तों अगर आपको कुछ भी खरीदना होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे यूजफुल लिंक मैंने दे रखे हैं, जा करके आप परचेस कर सकते हैं। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, वो अगर आपने लैपटॉप की अनबॉक्सिंग देखी होगी तो मैंने आपको बताया था कि ये वाला जो चीज़ है ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये चीज़ आपके लैपटॉप में ऑलरेडी मिल चुका होगा, अगर आपने नहीं देखा है तो जा करके अपने बॉक्स को ओपन करके देखना, आपको ये वाला पार्ट मिल जाएगा। तो ये आपका जो भी हार्ड डिस्क है या SSD है उसके अंदर आपको लगाना पड़ता है। और यहाँ पर से दो स्क्रूज के अलग अलग पैटर्न देखने को मिलते हैं, एक ब्लैक वाला है और एक यहाँ पर से जो सिल्वर वाला है वो देखने को मिलता है। तो मैं इसका आपको यूज बताऊंगा। और ये जो तीन चीज आप देख रहे हैं ये आपके लैपटॉप में ऑलरेडी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दिया गया था, इसको आपको खरीदने की जरूरत नहीं है। तो बॉक्स के अंदर आप एक बार दोबारा से चेक कर लेना। अब यहाँ पर से दोस्तों स्टेप बाय स्टेप मैं आपको गाइड कर रहा हूँ। तो सबसे पहले आप अपने लैपटॉप को टर्न ऑफ करना और उसी के बाद ये सारी चीज करना। यहाँ पर से जो एमएसआई का ऊपर का जो पाउच आया था उसको मैं पहले नीचे रख रहा हूँ ताकि मेरे लैपटॉप में कोई भी स्क्रैचेस ना आए। वैसे नहीं आएगा क्योंकि ऑलरेडी ऊपर से एक जो स्क्रीन गार्ड टाइप का लगा रहता है वो लगा हुआ है, बट फिर भी नो रिस्क। तो यहाँ पर मैं इसको पलट देता हूँ। और यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ मैंने आपको जो दिखाया था, ये सील वाला पार्ट मेरे अनबॉक्सिंग वीडियो में ही मैंने जैसे ही इसको टच किया था वो कट हो गया था, तो मुझे दिक्कत नहीं है। मैं यहाँ पर थोड़ा मोड़ा लैपटॉप को ओपन करने का मुझे एक्सपीरियंस है तो मैं यहाँ पर घबराया नहीं हूँ। बाकी आपको ये वाला कट करना पड़ेगा तो ध्यान रखना इस चीज़ का। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर से जो मैंने आपको स्क्रू ड्राइवर दिखाया है उसकी मदद से आपको सारे स्क्रूज को ओपन करने हैं। मैं यहाँ पर से फास्ट फॉरवर्ड करके थोड़ा सा कट लगा देता हूँ। और उसके बाद दोस्तों एक बार जब ओपन हो जाएगा उसके बाद का जो मेन स्टेप है वो है कि आपको अपने लैपटॉप के बैक पैनल को ओपन करना होगा। तो कुछ आप शार्प टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो, वैसे मैं इस चीज़ का इस्तेमाल करूँगा। मेरे पास एक डब्बा था तो उसी से मैंने कट करके रखा था, थोड़ा सा मजबूत डब्बा था। आप चाहो तो कार्ड वार्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, काफ़ी लोग उसका भी यूज़ करते हैं। और थोड़ा सा नाखून अगर आपके पास होगा ठीक ठाक तो आप साइड की तरफ से थोड़ा सा लिफ्ट करना कुछ इस तरीके से, और एक बार थोड़ा सा वो अलग हो जाएगा ना, उसके बाद ये वाला जो मैंने प्लास्टिक वाला बनाया है ना उसको यहाँ पर से स्लाइड कर दूंगा मैं, तो काफ़ी आसानी से इसका बैक पैनल का जो भी लॉक्स है वो ओपन हो जाएगा कुछ इस तरीके से, टक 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 करके आराम से, जो कि आप देख सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों एक बार सब कुछ अच्छे से हो जाता है, थोड़ा टाइम लेना, ये वीडियो मैं शॉर्ट में बनाना चाहता हूँ इस वजह से मैं फास्ट कर रहा हूँ। बाकी एक बार सब कुछ निकल जाएगा तो आप अपने बैक पैनल को निकाल लेना। बैक पैनल कुछ ऐसा दिखता है दोस्तों, और अंदर के तरफ जो मेन मसाला है वो आप देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। मतलब यार लैपटॉप का बैक पैनल खुलने के बाद अंदर की खूबसूरती और ज़्यादा अच्छी लगती है, जो कि आप देख सकते हैं। तो चलो यहाँ पर मैं जूम इन कर लेता हूँ, इसको थोड़े से अच्छे से सजा लेता हूँ और बाकी सारी जानकारी आपको देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों जो सबसे पहला चीज़ आप देख पाओगे कि यहाँ पर पहले से एक ram लगा हुआ है और एक ram का स्लॉट खाली है। अगर आप नहीं समझ पा रहे हो तो मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। वैसे ये फैन है, यहाँ पर से जीपीयू और जो सीपीयू है उसका जो पाइप है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर लगा हुआ है और हीट एग्जॉस्ट होता है बाहर की तरफ। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप आराम से देख सकते हैं, मैं इसलिए एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ ताकि फ्यूचर में भी आपको पता रहे। और ये जो ram है दोस्तों ये ऑलरेडी एट जी बी वाला ram है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर मैं आपको फ्रिक्वेंसी दिखाने की कोशिश करूँ तो आप देख सकते हैं two triple six M H वाला आपको फ्रिक्वेंसी देखने को मिलता है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि ये वाला फ्रिक्वेंसी का ही ram आप लगाना। वैसे मेरे पास यार पुराने लैपटॉप से निकाला हुआ twenty four hundred M H वाला फ्रीक्वेंसी का ram था तो मैं उसी को लगा रहा हूँ। थोड़ा सा अंडर क्लॉक होगा बट चलो यार कोई बात नहीं, इतना चलता है क्योंकि यार लगभग चार पाँच हज़ार रुपये मैं वेस्ट नहीं कर सकता था। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान में रखना। मैं यूजफुल लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, कोई भी ब्रांड का खरीदो जो भी आपको अच्छा लगता है। और ये लैपटॉप अच्छा ये है कि यार ये सिक्सटी फोर जी बी तक को एक्सपैंड सपोर्ट करता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो आप डायरेक्टली सोलह जी बी वाला भी खरीद सकते हैं, जो कि I think लगभग छः सात हज़ार के आसपास की कीमत में मिलता है। तो यहाँ पर दोस्तों पहले तो मैं जो मैंने लैपटॉप से ram निकाला था उसी को लगा देता हूँ। तो यहाँ पर से कुछ इस तरीके से प्रेस करोगे तो हाँ ये टक की आवाज़ आपको सुनाई देगी। तो इसी तरीके से मैं दूसरा वाला ram भी यहाँ पर से इंसर्ट कर देता हूँ। और उसके बाद दोस्तों दोनों ram जब इंसर्ट हो चुके हैं तो मैंने यहाँ पर सोलह जी बी अपग्रेड कर दिया। तो इसी तरीके से आपको भी जो भी ram आपकी ज़रूरत है उसे आप निकाल करके अपग्रेड कर सकते हैं। अब सिंस मैंने लैपटॉप को ओपन किया है तो SSD भी अपग्रेड कर देते हैं। तो यार मैं भी आपको यही सजेस्ट करूंगा कि एक ही बार सब कुछ कर लो, और जो ऑलरेडी एम डॉट टू वाला स्लॉट है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच सौ बारह जी बी वाला SSD है, ये भी किंगस्टन के तरफ से आता है। तो मैं अगेन SSD जो लगाने वाला हूँ वो भी किंगस्टन का ही लगाऊंगा। और मैं आपको यही सारे चीज़ इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता रहे कि अंदर जो लैपटॉप होता है ना, जो मैन्युफैक्चरर होते हैं वो अलग अलग पार्ट्स को यूज़ करते हैं, अलग अलग ब्रांड्स का। तो ये चीज़ आप आज शायद से समझ पाए होंगे। तो इसी वजह से मैं बोलता हूँ एक अच्छे ब्रांड का लैपटॉप खरीद लो, क्योंकि यार अंदर तो वही सारे चीज़ यूज़ होते हैं जो बाकी सारे ब्रांड्स भी प्रेफर देते हैं और सारे अच्छे ब्रांड के ही रहते हैं, तो दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये पाँच सौ बारह जी बी का SSD है दोस्तों, और ये वन टी बी का हार्ड डिस्क है, तो आप हार्ड डिस्क भी लगा सकते हैं। मेरे केस में SSD जब ऑलरेडी है तो यार हार्ड डिस्क क्यों लगाया जाए। तो यार मैं ये वाला SSD को लगाऊंगा। इसको लगाना थोड़ा सा यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये वाला जो पार्ट मैंने आपको दिखाया था जो कि आपको बॉक्स के अंदर प्रोवाइड किया जाएगा, उसको पहले यहाँ पर से आपको लगाना पड़ता है। तो उसको लगाने के लिए कुछ इस तरीके से पीछे की तरफ दोस्तों यहाँ पर से आपको लगाना होगा। और जो स्क्रूज मैंने आपको बताए थे, दो सेट्स आपको देखने को मिलते हैं, उसको पहले मैं निकाल लेता हूँ। और यहाँ पर जो आपको सिल्वर वाला देखने को मिलता है दोस्तों, उसको सबसे पहले आपको यहाँ पर से एक जगह लगाना पड़ेगा कुछ इस तरीके से। और एक चीज मैंने नोटिस किया दोस्तों कि SSD में जब मैंने स्क्रू अप किया तो सिंस ये पतला है, अगर मैं अपने हार्ड डिस्क से कंपेयर करके आपको दिखाऊं, मतलब आप शायद से नोटिस नहीं कर पाओगे, लेकिन मैं इस चीज को फील कर पा रहा हूँ। तो यहाँ पर जब मैंने स्क्रू को इस पर टाइट किया था तो काफी अच्छे से फिट हो रहा था, बट SSD में थोड़ा सा ढीला रह गया था। तो इसका एक काफी अच्छा जुगाड़ है जो कि आप देख सकते हैं। इस तरीके से आप पेपर को रैप कर लेना ताकि जो आपका लैपटॉप का जो SSD है वो लैपटॉप के साथ टकराए नहीं बार बार, अदरवाइज यार थोड़ी दिक्कत आ सकती है। तो वो चीज़ अच्छे से फिक्स रहेगा तो अच्छी बात रहेगी। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर लगाया और जो भी स्क्रू बचे हुए हैं उसको मैं टाइटन अप कर लिया। उसके बाद दोस्तों ये हिलने का नाम नहीं ले रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब यहाँ पर से दोस्तों ये जो साटा कनेक्टर है उसको आपको अलाइन करना होगा कुछ इस तरीके से, जो आपके लैपटॉप के मदरबोर्ड के ऊपर लगा हुआ है, और थोड़ा सा जेंटली आप प्रेस करोगे, अच्छे से होल्ड करके प्रेस करना, तो ये काफ़ी आसानी से लग जाएगा। और नीचे का जो आपको मैंने सिल्वर वाला पार्ट दिखाया था उसमें जो दो स्क्रूज हैं जो ब्लैक वाले हैं उसको आपको यहाँ पर से आराम से लगा लेना है स्क्रू ड्राइवर की मदद से। तो एक screw driver more than enough है, हर एक चीज़ आप ओपन कर सकते हैं। तो इसी वजह से मुझे ये चीज़ काफ़ी अच्छा लगता है। हर एक यूजफुल लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ, आप चाहो तो जाकर के परचेस कर सकते हैं। बाकी ये लैपटॉप भी अगर आपको खरीदना होगा, किसी दोस्त को सजेस्ट करना चाहते हैं तो मेरे वीडियो को दिखा देना, उनको भी हेल्प हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे यूजफुल लिंक दिए गए हैं। तो एक बार दोस्तों सब चीज़ लगाने के बाद यहाँ पर फाइनली अगर मैं आपको बताऊं तो मैंने यहाँ पर से SSD upgrade कर दिया। अगर आपके पास हार्ड डिस्क है तो उसको भी आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी यहाँ पर से दो ram के स्लॉट हो गए, eight G B, eight G B, पहले से एट जी बी था, हालांकि हाँ उसकी हायर फ्रिक्वेंसी थी, मैंने थोड़ा सा लोअर फ्रिक्वेंसी वाला लगाया है तो परफॉर्मेंस डेफिनेटली थोड़ी सी रिड्यूस होगी। अगर आपके पास है पहले से तो खरीद के लगाने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप पहली दफ़ा खरीद रहे हैं तो अच्छा वाला ram ही खरीदना। मैं आपको जो सजेस्ट किया हूँ वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। बाकी दोस्तों अब फाइनली हमारा जो बैक पैनल है वो लगाने का समय आ चुका है, तो सारे स्क्रूज को मैं यहाँ पर से लगा लेता हूँ। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर से लैपटॉप को ऑन करके अगर मैं आपको दिखाऊं तो माई पीसी के अंदर दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से मेरा SSD रीड होकर के आ गया है किंगस्टन वाला, और इसके अंदर काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर हैं यार जिसके जरिए मुझे वीडियोस ये सब बनाने होते हैं, तो वो चीज़ मेरा आ चुका है। बाकी दोस्तों यहाँ पर से अगर मैं आपको टास्क मैनेजर में ले जा करके दिखाऊं मेमोरी वाले ऑप्शन में, तो आप देख सकते हैं जो एट प्लस एट जी बी है, दो स्लॉट मैंने यूज़ किया है, वो सब चीज़ यहाँ पर से आ चुका है। बाकी हाँ एक चीज़ आप नोटिस कर सकते हैं कि ये अंडर क्लॉक हो गया है, यानी कि two six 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 M H वाला जो फ्रीक्वेंसी का ram ऑलरेडी एग्जिस्ट करता था वो थोड़ा सा अंडर क्लॉक हो गया है, क्योंकि मैंने पहले से जो मेरे पास एट जी बी का ram स्टिक था उसको लगा दिया। अगर आप पूरी तरीके से दोनों फ्रीक्वेंसी मैच करके लगाओगे तो यहाँ पर आपका टू ट्रिपल सिक्स देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने हर एक चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप बता दिया है।
अगर आपको कहीं पर भी कंफ्यूजन होता है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम पे जाकर के फॉलो करना, मुझसे बात भी कर सकते हो। सारे यूजफुल लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, जाकर के आप परचेस कर सकते हैं। इस लैपटॉप की अनबॉक्सिंग रिव्यू ये सब देखनी होगी तो आप मेरे चैनल को विजिट करना, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लेना, ताकि मैं आपको जो भी लैपटॉप रिलेटेड वीडियोस देता हूँ वो आपको सबसे पहले मिल जाए। So thanks a lot for watching.